The Model Millionaire by Oscar Wilde. Baron Hausberg जो है इस कहानी में मिलियनेयर है। आइए इस कहानी के सारांश को Hindi में पढ़ते हैं। ह्यूई अर्स्किन ये कहानी का मुख्य पात्र है। पहले इसके बारे में जानते हैं। एक बहुत ही सुंदर और आकर्षक युवक था, लेकिन उसके पास धन की कमी थी और वह कभी भी धनी नहीं बन सका। वह लॉरा मर्टन, जो कर्नल मर्टन की बेटी थी, से प्यार करता था, लेकिन कर्नल ने कहा कि वह ह्यूई को तभी लॉरा से शादी करने की अनुमति देगा जब उसके पास दस हजार पाउंड होंगे। एक दिन ह्यूई अपने मित्र एलन ट्रेवर के स्टूडियो में जाता है और वहां एक भिखारी को देखता है जो एलन के लिए मॉडल का काम कर रहा है। ह्यूई उसे देखकर भावुक हो जाता है और उसे अपना एक सावरन सोने का सिक्का दे देता है। जब ह्यूई चला जाता है तो एलन उसे बताता है कि वह भिखारी वास्तव में बैरन हाउसबर्ग है, एक समृद्ध और उदार व्यक्ति। ह्यूई शर्मिंदा हो जाता है, लेकिन बैरन हाउसबर्ग उसके काम से प्रभावित होता है, जिससे खुश होकर हाउसबर्ग ह्यूई को दस हजार पाउंड के साथ एक नोट भी भेजता है जिसमें लिखा होता है, एक बूढ़े भिखारी से। इस प्रकार ह्यूई अब लॉरा से शादी कर सकता है और कहानी एक सुखद समाप्ति पर होती है। यह कहानी ह्यूई और बैरन हाउसबर्ग के माध्यम से वास्तविकता बनाम दिखावे, वास्तविक दयालुता का मूल्य और सामाजिक मानदंडों की आलोचना के विषयों को उजागर करती है। अगर आप धनी नहीं हैं तो आकर्षक होने का कोई फायदा नहीं है। प्रेम का अधिकार धनी लोगों का है, बेरोजगारों का पेशा नहीं। गरीबों को व्यवहारिक और ठोस होना चाहिए। ये आधुनिक जीवन के महान सत्य हैं जिन्हें ह्यूई अर्स्किन कभी नहीं समझ पाए। हमें मानना पड़ेगा कि बेचारा ह्यूई बौद्धिक रूप से कोई ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं था, परंतु उसने अपने जीवन में कभी कोई तेजस्वी या किसी से कोई अप्रिय बात नहीं कही। Thank you. Please like, subscribe and comment.